कहता है mister Y own a house property in Delhi whose municipal value sixty thousand and fair rent seventy thousand. During the previous year तेईस चौबीस the house remain vacated. आपका एक चार दो हजार तेईस से लेके तीस छह दो हजार तेईस, it was let out, एक सात से let out हो गया और आ रेजिडेंशियल पर्पस के लिए मंथली रेंट ये था, यानी पहले कुछ समय के लिए क्या रहा, खाली रहा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लेंगे क्या, म्युनिसिपल वैल्यू, that is क्या है हमारा सिक्सटी थाउजेंड। फिर क्या लेंगे बताओ, फेयर रेंट क्या है हमारा सेवेंटी थाउजेंड। अब क्या लेंगे हम, स्टैंडर्ड रेंट जो कि है नहीं, not applicable. तो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट क्या आ जाएगा हमारा सेवेंटी थाउजेंड। और जो हमारा एक्चुअल रेंट है वो पहले आप एक बार, क्योंकि, क्योंकि खाली था कितने महीने, अप्रैल मई जून, तीन महीने खाली था, तो नौ महीने का कैलकुलेट करो अगर, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड इंटू में नौ, अगर हम ये निकालते हैं सेवेंटी फाइव हंड्रेड इंटू में नौ, तो सड़सठ हजार पाँच सौ आता है, ये नौ महीने का। लेकिन आप एक बार ये भी चेक करो, क्या अगर हमारा घर पूरे बारह महीने के किराए पे रहते तो क्या हमारा इनके एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा होता या नहीं होता? तो जवाब ज्यादा होता। एक्चुअल रेंट तो हमारा सड़सठ हजार पाँच सौ है, अगर बारह महीने किराए पे रहता तो इनसे ज्यादा होता। तो गवर्नमेंट कहती है आप सही बता रहे हो, तो अब यहाँ पे जीएवी जो माना जाएगा that is सड़सठ हजार पाँच सौ माना जाएगा। आगे देखिए, Y incur the following expenditure, municipal taxes paid अठारह हजार रुपए, तो लेस एमटी आ जाएगा हमारा यहाँ पे अठारह हजार रुपए, और du पच्चीस हजार, तो इसका कुछ नहीं होगा, रिपेयर का कुछ नहीं होगा, फेयर इंश्योरेंस कुछ नहीं, ग्राउंड रेंट कुछ नहीं, ग्राउंड रेंट ये भी कुछ नहीं। अब लोन का काम आ जाएगा हमारा, तो म्युनिसिपल टैक्स माइनस करते ही हमारा आ जाएगा उनचास हजार पांच सौ एनएवी। अब ट्वेंटी फोर ए माइनस कर देंगे। मैं थोड़ा सा देखो शॉर्टकट जरूर ले रहा हूं, लेकिन मेरा मेन मकसद है क्वेश्चन को बताना। और अब ले लेंगे ट्वेंटी फोर बी, ट्वेंटी फोर बी निकालना पड़ सकता है। कहता है इसने एक लोन पांच लाख का लिया था दस परसेंट एक चार दो हजार अठारह में, तो एक चार दो हजार अठारह में इसने लोन लिया एंड हाउस वॉज कंस्ट्रक्शन दो हजार बीस में कंप्लीट हुआ। एक चार दो हजार अठारह में लिया और घर कंप्लीट हुआ हमारा इकतीस सात दो हजार बीस। तो जिस साल घर कंप्लीट हुआ वो साल जो मेरा रहा होगा वो रहा होगा एक चार दो हजार बीस, यानी ये इकतीस तीन दो हजार बीस से लेके यहां से यहां तक का प्री कंस्ट्रक्शन होगा। तो अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस, तो देखा जाए तो बारह महीने और बारह महीने चौबीस महीने हमारा माना जाएगा पीसीपी। एक बार पहले आप अपने माइंड में भी कैलकुलेशन कर लीजिए, मैंने थोड़ा फास्ट किया है। यहाँ चौबीस महीने पीसीपी माने जाएंगे।
और एक और लोन लिया इसने, ही फर्दर टुक अ लोन एक एक इक्कीस में, none of loan is repaid. तो अभी फर्दर जो इसने लोन लिया उसकी भी हम बात करेंगे। पहले यहां तक देखिए, आप सभी को पीसीपी समझ में आया? सर एक बार रिपीट कर दो, रिपीट नहीं करते, पूरा ही कर देते हैं। चलो हम साल बना लेते हैं। काम हमारा जो लोन का चर्चा स्टार्ट हुआ डिस्कशन 2018 से, एक चार दो हज़ार अठारह, खत्म कब होगा? इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस। चलो फिर से एक और साल आया, ये कब होगा? एक चार दो हज़ार उन्नीस, खत्म कब होगा? इकतीस तीन दो हज़ार बीस। फिर से एक और साल आया, ये डेट है हमारा एक चार दो हज़ार बीस और ख़त्म कब होगा? इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस। कंस्ट्रक्शन हमारा कहीं इसके बीच में कंप्लीट हुआ है, इकतीस सात दो हज़ार बीस। तो अगर इस साल मेरा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया है तो हमने इस साल में income tax तो भर दिया होगा। अगर हमने इस साल income tax भर दिया है तो मेरा तो इंटरेस्ट का नुकसान हुआ ही नहीं, तो इसलिए ये प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड आएगा ही नहीं। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड में एक तो ये वाला साल आ गया और एक ये वाला साल आ गया, तो 12 महीने यहाँ पे आ गए और 12 महीने यहाँ पे आ गए। और प्री कंस्ट्रक्शन का बेनिफिट फर्दर आने वाले 5 सालों तक आपको मिलेगा, वो देखना है। कई बार अगर मान लो यही लोन लिया होता मैंने 2010 में, तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड निकालने का फायदा ही नहीं होता, क्योंकि वो आगे 5 साल एग्जॉस्ट हो चुका होता। तो दो बार आ गए हमारा प्री कंस्ट्रक्शन। तो सर लोन जो है वो है 5 लाख इंटू में ten percent, ten by hundred into में वन बाय फाइव इंटू में चौबीस बटे में बारह, थोड़ा आगे पीछे हो गया है जो हम निकाल रहे हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। 5 लाख का दस परसेंट डिवाइड बारह इंटू चौबीस divided by plus point one divided by पाँच, ये आ गया बीस हजार, ये आ गया बीस हजार। ठीक है, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड आ गया हमारा बीस हजार। नाउ ये लोन लास्ट लाइन कहता है नन ऑफ लोन रीपेड, अभी तक कोई लोन रीपेमेंट ही नहीं हुआ। तो करंट ईयर का जो हमारा लोन होगा इंटरेस्ट वो होगा हमारा 5 लाख का दस परसेंट, that is पचास हजार। ये अब आगे देखिए कहता है ही टुक अ फर्दर लोन, एक और लोन ले लिया दस एक लाख रुपए का ग्यारह परसेंट इंटरेस्ट पे, to make further addition house. 2021 में और घर बना रहा था, उसके लिए लोन ले लिया इसने। तो कब लिया इसने? एडिशन हाउस का मतलब है कि एक फ्लोर वगैरह बना रहा होगा, घर तो कंस्ट्रक्शन हो गया।
तो अगर आपका घर बन चुका है तो income tax रिटर्न तो फाइल कर रहे हो, उसके बाद दस फ्लोर बना लो, उसके मतलब प्री कंस्ट्रक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तो जो सेकंड लोन है उसका करंट ईयर का इंटरेस्ट अभी भी पेंडिंग होगा, that is एक लाख रुपए पे ग्यारह परसेंट जो कि बनता है ग्यारह हजार। तो टोटल इंटरेस्ट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बीस हजार हमारा पीसीपी, पचास हजार करंट ईयर और ग्यारह हजार करंट ईयर, टोटल एटी वन थाउजेंड का मुझे इंटरेस्ट का डिडक्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मिलेगा हमें एटी वन थाउजेंड का इंटरेस्ट का डिडक्शन। तो उनचास हजार पांच सौ माइनस चौदह आठ सौ पचास माइनस इक्यासी हजार, तो ये मेरा माइनस में आ गया छियालीस हजार तीन सौ पचास। तो यहाँ पे आ गया हमारा लॉस फ्रॉम house property, ये हमारा पूरा का पूरा आंसर होगा इसका। फर्दर यानी आपने कितने भी लोन ले लो घर से रिलेटेड, आपको उसका डिडक्शन मिलेगा ही मिलेगा इंटरेस्ट का। बताइए कोई डाउट? चलो पांचवा क्वेश्चन क्लियर था सभी को? Mister X own a house, municipal value दे दिया, फेयर रेंट दे दिया, during the previous year use the on residential up to June तक, एंड let out दे दिया। तो भैया अब तो ये पूरे बारह से ही मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि आधे टाइम रह लिया। He incur the following expenditure of the house, municipal tax चलो ये तो आएगा, इंश्योरेंस रिपेयर ये नहीं आएगा। लोन लेता है दो लाख का, taken एक अप्रैल 2020 and the construction was house completed 2022 में। 2022 में घर कंप्लीट हो गया, non part of the repayment so far. तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे म्युनिसिपल वैल्यू क्या है सर? म्युनिसिपल वैल्यू हमारा कितने हैं? 75, और फेयर रेंट 90, तो हमारा यही एक्सपेक्टेड रेंट भी बन जाएगा। और एक्चुअल रेंट हम 12 से मल्टीप्लाई करेंगे किसको, 8000 इंटू बारह, तो कितने बनेंगे 96। यही आ जाएगा जीएवी 96 माइनस कर दो एमटी, that is MT क्या है हमारा 9000, तो बचे कितने 9000 माइनस करोगे दस तो छियासी, एटी सेवन माइनस कर दो ट्वेंटी फोर ए, क्योंकि हम इतने क्वेश्चन कर चुके हैं इसलिए मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ, और फिर माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर बी। अब आ जाओ ट्वेंटी फोर बी का, मुझे मेनली ट्वेंटी फोर बी का कैलकुलेशन समझाना है। चलो मेरा जो लोन लिया एक अप्रैल बीस में, जो कि खत्म होता है हमारा इकतीस तीन दो हजार इक्कीस में, अगला साल आएगा हमारा एक चार दो हजार बीस इक्कीस और इकतीस तीन दो हजार बाईस। घर कंप्लीट मेरा 2022 में हो चुका है, जो कि इकतीस तीन दो हजार बाईस ने इकतीस पांच दो हजार बाईस, इस साल भी घर नहीं कंप्लीट हुआ भाई। घर कंप्लीट हो गया कहीं ना कहीं जाके मेरा इस साल में, अगले साल में होगा घर कंप्लीट, ठीक है। तो इस साल तो रिटर्न भर ही दिया, तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड इससे जस्ट, तो अगेन कितने महीने हो गए, बारह महीने और चौबीस महीने। तो पीसीपी प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट अगर हम निकालें तो लोन लिया इसने दो लाख का और रेट था दस बटे में सौ और चौबीस बटे में बारह इंटू वन बाई में फाइव, दो लाख का दस परसेंट बारह इंटू में चौबीस डिवाइडेड बाई पाँच, तो ये आ गया हमारा आठ हजार। और करंट ईयर का इंटरेस्ट, एग्जामिनर यही मेहनत कराएगा आपसे, करंट ईयर का इंटरेस्ट होगा दो लाख, क्योंकि लोन का रीपेमेंट नहीं किया, ये जो कह रहा है नो पार्ट लोन रीपेमेंट, तो इसका ध्यान रखना है। इंटू में दस बटे सौ, तो यानी बीस हजार, तो इंटरेस्ट कितना हो गया हमारा अट्ठाईस हजार। तो एटी सेवन थाउजेंड का थर्टी परसेंट, एक छब्बीस एक सौ और बी का अट्ठाईस हजार, तो माइनस अट्ठाईस हजार, ये बन गया हमारा बत्तीस हजार नौ सौ, ये बन गया I H P. देखिए आप क्लियर है, बत्तीस हजार नौ सौ। किसी स्टूडेंट को डाउट, मैंने बहुत फास्ट किया है ये मैं भी जानता हूं, लेकिन आप बताइए इसमें किसी को डाउट है तो। टोटल दस क्वेश्चन है, पांच हो चुके हैं लगभग। किसी को डाउट है बताइए जल्दी कमेंट में। और निहाल का कहना था फर्दर लोन का क्या, निहाल आपको समझ में आ गया पिछले वाला लोन का कॉन्सेप्ट? चलिए बच्चे कह रहे हैं नहीं है। अब ये क्वेश्चन देख के भी ऐसा लग रहा होगा अरे कितना बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन पहले पढ़ लेते हैं, क्लियर है। चलो पहले पढ़ लेते हैं। Shri R on a two house he was furnished the following particular financial year. First house यहाँ है और सेकंड हाउस यहाँ है। फर्स्ट हाउस म्युनिसिपल वैल्यू दे दिया, स्टैंडर्ड रेंट दे दिया, controlling act, it has the let out, पहले घर को किराए पे दे दिया। He made the following particular payment, municipal tax payment किया, रिपेयर का कोई काम नहीं है, लैंड रेवेन्यू का कोई काम नहीं है, legal expense incur to the vacated, इसका भी कोई काम नहीं है, एनुअल चार्जेस, इसका भी कोई काम नहीं है। This house remain vacated two month, दो महीने खाली रहा, और नाइन थाउजेंड कुड नॉट रिकवर, और इसमें से अनरियलाइज रेंट, इसको बोलेंगे अनरियलाइज रेंट जो नहीं मिले।
From the defaulting tenant से नहीं मिला। The tenant was vacated house, the condition rule number four satisfy. पहले घर को हम कर लेते हैं, फिर दूसरे घर। दूसरे घर के में बोलता है म्युनिसिपल वैल्यू दे दिया आपको, use by the R own resident, he paid दो सौ रुपए इंश्योरेंस प्रीमियम जिसका कोई काम नहीं है, चार हजार म्युनिसिपल टैक्स ये यूज कर लेंगे। अब यहाँ पे क्योंकि ये आ गया ऑन रेजिडेंस तो म्युनिसिपल टैक्स का भी यहाँ कोई काम नहीं होने वाला। He also paid interest loan पे दो लाख बीस हजार रुपए, the loan was taken repay further loan, अलग से एक और लोन लिया गया था दोबारा लोन का रीपेमेंट करने के लिए। चलिए, मैंने कहा जब कभी क्वेश्चन में कुछ ना बोला जाए तो कौन से रिज्यूम से आप करोगे, न्यू रिज्यूम। तो अब हम इसको भी न्यू रिज्यूम से करेंगे। चलिए, आपको असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस के लिए निकालना है। इन्होंने डेट चेंज किया नहीं मैंने कित... अब मान लेते हैं ये हमारा हो गया एच वन एच टू, ये है let out और ये है सेल्फ ऑक्यूपाइड। म्युनिसिपल वैल्यू, तो म्युनिसिपल वैल्यू पहले वाले का बताओ ढूंढ के क्या था हमारा, क्या था तीस हजार, चौबीस हजार बस। और दूसरे का म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, चालीस हजार। फेयर रेंट हमारा नहीं दे रखा, स्टैंडर्ड रेंट इसका दे रखा है, कितना था रेंट कंट्रोलिंग एक्ट के हिसाब से तीस हजार, और यहाँ not applicable. Expected rent क्या आएगा बताओ, लोअर आ जाएगा इन दोनों में से देखेंगे फिर लोअर आ जाएगा यानी चौबीस हजार, और ये तो होगा ही नहीं। Actual rent receive and receivable, इसको थोड़ा मैं डिटेल में लेके जाता हूँ। हमारा घर जो किराए पे था ना, वो कितने किराए पे घर था हमारा, देखा जाए तो कहता है नौ हजार रुपए, और नौ हजार इंटू में बारह कितने होते हैं, एक सौ आठ, एक लाख आठ हजार। ये पर मंथ तो नहीं था, चलो एक लाख आठ हजार किराए का घर था, एक लाख आठ हजार, जिसमें से वेकेंट रहा था, कितने महीने वेकेंट रहा था, देखो इनके रूल से तो मेरा बेहतर ही है तो अब मैं वेकेंट माइनस कर दूंगा। कितने महीने वेकेंट रहा था, दो महीने, तो अठारह हजार पहले माइनस कर दो वेकेंट। और भैया अनरियलाइज रेंट भी था तो वो भी माइनस कर दो, जिसके पैसे मिले ही नहीं हमें। तो अनरियलाइज रेंट कितने महीने रहा था, rule number four condition satisfy कर दिया था इसने, तो could not recover from defaulting tenant, कितने महीने, two month rent remain vacant, कितने महीने का नहीं मिला था, could not recover, नौ हजार रुपए। The house remain vacant for two month, नौ हजार could not recover. भैया रेंटल वैल्यू क्या है, हम्म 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 तीन हजार रुपये पर मंथ पे लेट आउट है, तीन हजार पर मंथ पे लेट आउट है भाई, क्या कर रहे हो। छत्तीस और दो महीने का किराया नहीं मिला छः हजार और नौ हजार अनरियलाइज हो गया। लो भाई, तो यानी अब ये सब माइनस करना अलाउड है, बिल्कुल तीन हजार कर दिया मैंने, छत्तीस हजार प्लस माइनस छः हजार और माइनस नौ हजार, तो हम यहाँ पे लेंगे इक्कीस हजार। अब मुझे साफ-साफ जवाब दीजिए कि मैं जीएवी क्या मानूं, चौबीस या इक्कीस? यहाँ पे तो जीरो होगा, बताओ। यहाँ पे मानेंगे हम इक्कीस हजार, माइनस क्या करते हैं एमटी, एमटी पहले वाले का दे रखा है, दैट इज हमारा म्युनिसिपल टैक्स छह हजार, यहाँ पे तो होगा ही नहीं, यहाँ एनएवी आ जाएगा माइनस छह हजार करके पंद्रह हजार। अब माइनस करोगे ट्वेंटी फोर ए थर्टी परसेंट, इसके ऊपर कोई इंटरेस्ट है नहीं और ये भी जीरो रहेगा। अब माइनस करोगे ट्वेंटी फोर बी, बताओ ट्वेंटी फोर बी कितना माइनस करें, बताइए ट्वेंटी फोर बी कितना माइनस करें बताओ। कहता है इंटरेस्ट इसने ही also taken a loan और इंटरेस्ट पेड किया है बीस हजार रुपए, तो बताइए इंटरेस्ट माइनस कितना करें, फटाफट कमेंट में बताइए। समर्थ ने बोला है इक्कीस हजार, इक्कीस हजार क्या बता दिया, अच्छा वो बता दिया जीएवी। आप बताइए इंटरेस्ट कितना माइनस होगा इसमें से। हमारे क्वेश्चन में कोई भी रिज्म की चर्चा नहीं है तो हम इसको किससे कर रहे हैं, और इंटरेस्ट इसके लिए है तो इंटरेस्ट क्या होगा, जीरो, आईएचपी आ जाएगा। अगर ओल्ड से करते तो वहां इंटरेस्ट माइनस में आ जाता। पंद्रह हजार का थर्टी परसेंट दस पाँच सौ हमारा आंसर आ गया और ये जीरो। देखिए क्वेश्चन देखने में क्वेश्चन पेपर में ऐसा भारी सा क्वेश्चन लग, लगेगा ना, ये बोलोगे यार इतना टफ क्वेश्चन आ गया, क्या क्या बोल दिया। तो बहुत सारी चीजें तो फालतू की चीजें लिखी होती हैं जिसको आपको ध्यान में रख के करना है।